आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है, induction furnace makes use of self induction, mutual induction, eddy currents and magnetic flux. तो जो induction फर्नेस है ना, ये बेसिकली एडी करंट्स के फंडे पे काम करता है। तो देखो, मैं थोड़ा सा एक आइडिया दे देता हूँ एडी करंट्स क्या होते हैं। जब भी हम किसी मैग्नेट को किसी लूप के पास लेके जाते हैं तो ये इसको काउंटर करने के लिए अकॉर्डिंग टू लेंज लॉ अपने साइड एक नॉर्थ पोल जनरेट कर सकता है, राइट। कैसे जनरेट कर सकता है? एक फ्लो तैयार करके करंट इंड्यूस कर देगा, राइट। तो अगर मैं इसको इसकी तरफ ले जाऊँ तो इसको रिपेल कर सकता है, राइट। पर इस, इसके पास तो एक कंप्लीट पाथ है, एक क्लोज लूप है, इसीलिए इसमें आराम से इलेक्ट्रॉन फ्लो कर सकते हैं। पर व्हाट अबाउट एक ऐसी मेटालिक सरफेस को ले लो। अब इसके, इसमें क्या होगा, रिपेल तो ये भी करना चाहेगा ना, चाहता तो ये भी है कि इसको रोके, बट इसके अंदर कोई क्लोज लूप तो नहीं है, ये तो एक मेटालिक सरफेस है। तो होता क्या है, इस मेटालिक सरफेस के अंदर ही जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स हैं वो रिवॉल्व करने लगते हैं, ठीक है। अ, इस डायरेक्ट, इसी डायरेक्शन में रिवॉल्व करेंगे ऐसे, और ये रिवॉल्व करते हैं और ऐसा लगता है जो रिवॉल्व कर रहे हैं ना, ये एक वर्लपूल की तरह हमें फील होता है, और इसीलिए ही इसको एडी करंट्स या वर्लपूल करंट्स भी बोला जाता है। तो ये है एडी करंट्स का फंडा। तो जो induction फर्नेस है ना, बेसिकली उसमें हम लोग इसी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं ताकि ये इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो बहुत ज़्यादा बढ़ा सकें। और जब इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा तेज़ अमाउंट में भागेंगे ना, तो मत भूलो उसमें फ्रिक्शन भी बहुत ही ज़्यादा जनरेट हो जाएगा। और अगर फ्रिक्शन बढ़ेगा तो फ्रिक्शन के कारण जनरेट होती है हीट, और ये हीट अगर हम बहुत ज़्यादा कर दें तो ये सफिशिएंटली लार्ज हो जाएगा कि एक पूरी फर्नेस को चला सके। फर्नेस मतलब भट्टी, जिसके अंदर हम लोग मेटल्स को पिघला सकते हैं, राइट। तो induction furnace makes use of eddy currents. तो आई होप सबको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।